अलो फ्रेंड्स वेलकम तो मैं यूट्यूब चैनल आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं HTML में पैरग्राप्स के बारे में तो चलिए सुरू करता है अगर जैसे हमारे पास बहुत सारी ब्राउजर होते हैं उनमें अगर हम पी टेक का यूज नहीं करेंगे तो भी वह हमारा एज उसको क्या लेगा पी टेक जरह लेगा बट इस में राइज अन्यच्पेक्टर रिजल्ड हमको यह पता नहीं लेगा कि वह कभ उसको इज़बर पैरग्राप माने गा या फिर कभ उसको इस पर अज़बर नहीं मानेगा सो it is a good convention and we must use the closing tag so हमें closing tag लगाना बहुत जरूरी है ठीक है इसका syntax हमारा बेसिकली यहां पर है ओके यहां पर हमें सबसे पहले आता है opening tag and then closing tag जो भी हमारा बीच में आएगा हो content आएगा तो यहां पर एक्जांपल देखते हैं फर्स्ट वाला इन इस एक्जांपल वी आर उजिंग देट इस यूज फोर पेरिग्राफ इन html सो यहां पर आप देख सकते हो जो हमारे यह पीटेग है यह वाला यहां पर हमारा रहा है यह content and then इसका जो output आ रहा है वह आप देख सकत सबसे पहला जो हमारा रहा है वह हमारा heading का है जो हमने इससे पिछली वाले lecture में देखा था and then जो इसके नीचे लिखा होगा है computer science portal for gigs तो यह हमारा पीटेग का है जो भी हमारा content आएगा वह यह paragraph होगा और वह हमारा हमेशा new line से start होगा ठीक है तो नेक्स्ट हमारे पास है इस एक्जामपल explain the html tag वापस से हमारे यह यहां पे tag आ गया तो पीटेग को यहां पी इसमें दो है एक यह रहा यहां यहां आपास है आप यह देखा आप वापस से अलग लग यहां पर जो content इसका आ रहा है इसके top में एंड bottom में कुछ space है तो यह हमारा PTAC की help से होता है ठीक है and I already mentioned the PTAC automatically adds a space before and after any paragraph which is basically margin added by the browser so PTAC हमारा क्या करता है margin add करता है top में and bottom में so if a user adds a multiple spaces the browser reduce them to a single space अगर हमारा जो user है वो उसमें multiple space को वहां पर use करता है content में तो जो browser है वो उसको एक तरह से single space में count करेगा ठीक है if a user adds a multiple lines the browser reduce them to a single line अगर तो PTAC उसमें जो पर content हम चाहते है कि वो सारा अलग-अलग line में आये और तो हम उसको क्या करेंगे वहां पर अगर हम चाहते है कि हम जो हमारा HTML code है उसी में उसको change करते content को as a new line में करते जाए तो वह हमारा उस तरह से print नहीं होगा जो हमारा browser हो क्या करेगा उसको single line में वहां पर print करवाएगा ठीक है यह हमारा ब्लोग टेक होता है अब ब्लोग टेक क्या होता है वह मैं आपको बताऊंगा आगे वाले वीडियोज में ओके इसके बाद जो भी हमारा content आएगा चाहेगो कोई सा भी टेक हो वह हमारा हमेशा new line में ही आएगा ठीक है तो यहां पर हमारा पास यह एक्जाम्पल आपको बताया कि यहां पर इस तरह से अगर करना चाहते है हमारे html code में तो यह हमारे एक तरह से सिंगल लाइन में होगा देख यहां पर हमारा सिंगल लाइन में आखा दोनों लाइन ठीक है तो यह भी अमारा पुरा एक सिंगल लाइन में count होगा अगर हमको एस तरह से प्रिंट करना है तो और गांगे वीयर यार थेया मर उसका यहां पर करेंगे तो बीयार टेक का हमारे यह सिंटेक्स होता है इसको क्यूंत क्लोजिंग नहीं होता ppy दिस एक्जाम्पल प्लिशिध इस तरह से यहां पर आप पूब प्रिंट हो जाएगा अब देख सकते हो हैं आपना हमारा प्रिंट हो गया नौ अलाइन एट्रिबिट की बात करते है तो इसमें क्या आता है दो कीटेग इस्पेस फेसेला इस्पेस्यली शपोर्ट धा लाइमेंट एट्रिबिट एंड अलोग्य अस्टू अलाइन ओर पेरेग्राफ इन लेप्ट राइट औरしく anál में अगर हम चाहते हैं कि जो अमारा यह जोdo कंक्टेंट है हो मार अलाइद हो या तो राइट में ओलेप्ट में और क्रेंग सक्थे चो और अलन जो a computer science portal for gigs, यह आईगा हमारा left में and right में आईगा हमारा it contains well written well through the articles okay, so यह हमारा right में आईगा, so इसका output आप देख सकते हो, इस तरह से हमारा output आईगा, अब यह तो हो गया हमारा vrtag की helps है, now if you want to use like without vrtag how to, we print our code whatever we written in our html के code, so what we can do, here pre is used for this, so we have seen how the paragraph tag ignore all the changes of lines and extra space within a paragraph, but there is a way to preserve this by the use of pre tag, so हमारा यहां पर क्या होगा, जो हमारा pre tag उसका हम help कर ले सकते हैं यहां पर, यह भी हमारा पहले से लिखा हो होगा code में, वो हमारा html प्रिंट हो जाएगा, without vrtag के भी, okay, it also contains an opening and closing tag, it display a text within a fixed height and width and results the extra lines and space we use, so pre हमारा क्या करता है, यहां पर हमारा इसका opening tag होता है and then closing tag होता है, आप जैसे सेम चाते हैं कि यहां हमारा as it is print हो जाए, तो हमारा क्या होगा, pre tag without any vrtag we can use, simply pre tag we can done it, so here you can see for output will be display like this, so thanks for watching this video